Middle education के एक धमाकेदार वीडियो में आपका स्वागत है। लीजिए स्टूडेंट्स, अब आपके सामने हम संस्कृत विषय का टेस्ट लेने वाले हैं। हम देखेंगे कि आपकी तैयारी कितनी हो चुकी है। ये मैं टेस्ट बिना बताए ले रहा हूँ, आप सबको पता ही नहीं था कि Middle Education टेस्ट लेगा। एंड फाइनली रैंडम टेस्ट देने का मज़ा ही कुछ और है। तो फटाफट आप आ जाइए हमारे साथ लाइव, अपने दोस्तों को भी बुला लीजिए और देखिए कि आपकी क्षमता कितनी है, आप कितने नंबर तक संस्कृत में लेकर के आप आते हैं। एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जिस भी स्टूडेंट्स का हिंदी का पेपर बिगड़ा है, ध्यान सुन लो, हिंदी का पेपर बिगड़ा है तो संस्कृत में प्रयास करो कि आप 100 में से आसानी से 99 नंबर ला सको, मतलब 75 में से आपका 74 नंबर तक आ सके। एक नंबर कहीं कट रहा है तो ठीक है, बाकी 74 नंबर से कम ना आए। और जिसका पेपर नहीं बिगड़ा है तो बेटा ध्यान रखना, क्योंकि नेक्स्ट पेपर गणित का है, गणित का पेपर कठिन स्तर का आता है, तो कहीं आपके नंबर ना कटें, टॉपर से कहीं पीछे ना रहो, इसलिए संस्कृत की बेहतरीन तैयारी कर लो। और Middle Education तुम्हारे लिए लगातार कोशिश कर रहा है, लगातार आपके सामने उन सभी क्वेश्चंस पेपर को आपके सामने मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस, इतना ही नहीं डेली टेलीग्राम पर टेस्ट होता है। और फाइनली अब मैं यूट्यूब पर अचानक लाइव आकर के आपसे टेस्ट ले रहा हूँ। तो चलिए स्टूडेंट्स, आप सब टेस्ट का जुड़ जाइए फटाफट, अपने दोस्तों को बुला लीजिए और सब लोग देखिए कि आपकी क्षमता कितनी है, अव्यय से संबंधित कितने क्वेश्चंस को तुम सॉल्व कर पाते हो। तो चलिए हम टेस्ट को फटाफट स्टार्ट करते हैं। टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर स्टार्ट बटन लिखा है, यहाँ पर हम अपना नाम लिखेंगे। मेरा नाम है Middle Education और आप देख रहे हैं टॉपर सीरीज वर्ष 2024। एंड हम जैसे ही अपना नाम लिख के स्टार्ट क्विज पर टिक करेंगे, ये रहे हमारे सामने क्वेश्चंस। आप भी इसी तरह टेस्ट दे सकते हैं। अगर आपने अभी तक टेस्ट नहीं दिया तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। जी हाँ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, सिंपल से लिंक को टच कीजिए एंड इसी टेस्ट को अटेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको कहीं नहीं जाना है, सबसे पहले आपको पढ़ना है हमारे साथ, समझना है एक एक चीज़ को, क्योंकि टेस्ट में बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं, वो गलती आपको नहीं करनी है ताकि आप बन सके अपने स्कूल के केवल और केवल टॉप पर। तो चलिए फटाफट फिर हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले कहता है कि अधोलिखित अव्यय अस्ति, आप सॉरी नास्ति, अव्यय नास्ति मतलब इनमें से अव्यय नहीं है। आपको पता है अव्यय का मतलब होता क्या है? देखो बेटा, अव्यय का मतलब होता है कि कोई सेंटेंस लिखा, जैसे देखना एक सेंटेंस में लिखता हूं राम बाजार, राम बाजार जाता है, इसमें कोई अव्यय नहीं है, इसमें कोई अव्यय ही नहीं है, कोई अव्यय ही नहीं है। ठीक, इस सेंटेंस को मैंने किया डिलीट। अब मैं दूसरा सेंटेंस लिखता हूं, राम भी बाजार जाता है, राम भी बाजार जाता है, तो इसमें अव्यय क्या हो गया? भी, क्योंकि भी किसी शब्द को जोर दे दिया, किसी शब्द को जोड़ करके बना दिया, उसी को तो अव्यय कहते हैं। ठीक है, तो इसी प्रकार से आपको पहचानना है कि इनमें से कौन सा अव्यय नहीं है, मतलब ऐसा कौन सेंटेंस है जो किसी शब्द को जोर नहीं देता है। तो तत्र मतलब तो यहाँ होता है, यत्र मतलब वहाँ होता है, और अत्र मतलब, अत्र मतलब क्या होता है नहीं पता भाई साहब, अत्र मतलब किसी को पता है तो कमेंट सेक्शन में लिखना जरूर। और सत्र मतलब क्या, सन होता है, तो सत्र मतलब तो सन होता है, यही तो आपका अव्यय नहीं होगा, बाकी सारे सारे अव्यय हैं। ठीक है, चलिए, तो इस प्रकार से इसका सही आंसर क्या लगाना है, ऑप्शन नंबर सी पर टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है अधोलिखित अव्यय नास्ति। फिर से प्रश्न पूछा है कि अव्यय नहीं है, और खूब प्रैक्टिस कर लेना क्योंकि यहाँ से दो नंबर का प्रश्न सीधे तौर पर तुम्हारे एग्जाम में आएगा। एक आएगा आपके खाली स्थान में और एक आएगा आपके, सॉरी सॉरी दो आएगा आपके बहुविकल्प में, मतलब टोटल तीन नंबर का प्रश्न पूछता है, इसलिए खूब प्रैक्टिस कर लेना इस चैप्टर का। चलो जी आगे देखते हैं। नेक्स्ट कहता है अब अधोलिखितेषु अव्यय नास्ति। अब इनमें से पहचानो अव्यय नहीं है। हमारे ऑप्शंस कहते हैं तथा, सेकंड ऑप्शन कहता है यथा, फोर्थ कहता है आपका अस्तु और चौथा कहता है प्रातः। तो ध्यान से देखो, आपका चाहे यथा हो, तथा हो, प्रातः हो, ये सभी अव्यय हैं, लेकिन अस्तु, अस्तु मतलब होता है और है आपका अव्यय नहीं है। इस चीज़ को ध्यान रखना, है आपका अव्यय नहीं है। देख लो अस्तु अव्यय नहीं है, प्रातः अव्यय है, कंफ्यूज मत होना। जैसे प्रातः काल उठ के रघुनाथा है ना, तो प्रातः आपका अव्यय वर्ड है, इस चीज़ को ध्यान रखना। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं कि प्रातः भी अव्यय नहीं होगा, लेकिन बेटा प्रातः अव्यय है, मैं बार बार बोल रहा हूँ और यही प्रश्न तुम्हारे परीक्षा में आएगा, तुम गारंटी के साथ ए, इसको नोट डाउन कर लो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तीसरा नंबर कहता है अधोलिखितेषु अव्यय नास्ति। अब बताओ इसमें से अव्यय कौन सा नहीं है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट कहता है यथा, तदा, पता, कदा। अब बताओ भाई कौन सा नहीं है। तो देखो भैया, पता मतलब तो एड्रेस होता है, परिचय होता है, तो यही नहीं होगा और क्या, सबको पता है। लो भैया हमने टिक कर दिया, सबको पता है कि ये पता जो है वो अव्यय नहीं है, तो हमने पता पे टिक कर दिया। आगे बढ़ते हैं, चौथा नंबर कहता है फिर से अव्यय अस्ति। इस बार देखो पूछा है अव्यय अस्ति मतलब अव्यय है। एक चीज़ ध्यान देना, जब कभी भी तुम इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करना तो अंतिम में जरूर देख लेना कि लिखा क्या है, नास्ति लिखा है कि अस्ति लिखा है। अस्ति का नास्ति मत करना, नास्ति का अस्ति मत करना, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना, ये बहुत बारीक है और इसमें स्टूडेंट्स ज़्यादातर गलती करते हैं, जल्दी जल्दी चक्कर में पढ़ लेते हैं नास्ति और कुछ का कुछ नाश करके चले आते हैं। तो ये पूछा कि इसमें से अव्यय कौन सा है, कपि है, मति है, गति है या अपि है। अपि, तो इसका सही आंसर हो जाएगा अपि। अपि जो है वो इसका अव्यय है। तो अभी तक हमने चार क्वेश्चंस अटेम्प्ट किया, चार में से आपने कितना नंबर पाया, क्या चार में चार नंबर पाया? अगर आप चार में चार नंबर पाए हैं तो बिल्कुल बहुत अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, डेफिनेटली संस्कृत के पेपर में आप टॉप करेंगे। अगर नहीं पा रहे हैं तो प्लीज़ बेटा थोड़ी सीरियस हो जाओ, कल ही पेपर है, ज़्यादा दिन हमारे पास नहीं बचा है, ठीक। आगे देखते हैं, नेक्स्ट कहता है पांचवा नंबर, सदाचार एव परो धर्म अस्मिन वाक्ये अव्यय अस्ति। मतलब सदाचार एक परम धर्म है, इसमें अव्यय है। देख लो अस्ति लिखा है मतलब अव्यय है, ठीक। तो भैया एक सेंटेंस लिखा है, एक बात बताओ, इस सेंटेंस में सदाचार क्या तुमको अव्यय लग रहा है? परमो धर्म क्या अव्यय लग रहा है? नहीं लग रहा ना, लेकिन एव जो है वही तो सेंटेंस को जोड़ रहा है, तो यही ना अव्यय हो जाएगा। इस प्रकार से आपको पहचानना है, कितने सरल तरीके से अपन पहचान लिए। ऐसे ही पहचानिए, खूब प्रैक्टिस कीजिए, देख लेना तुम्हारे बहुत अच्छे नंबर आएंगे। और टेंशन मत लो यार, जिन जिन चीज़ों को मैं दे रहा हूँ वही तुम्हारे एग्जाम में आएगा। अच्छा सुनो, अगर तुमने अभी तक फेसबुक से नहीं जुड़ा है, किससे? फेसबुक से, तो प्लीज़ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जुड़ जाओ, फटाफट जुड़ जाओ। एग्जाम के एक दिन पहले वहीं पर आपको कुछ कुछ मिलता है, बस बाकी अब बच्चे समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, विद्या विद्या माता इव रक्षति, अस्मिन वाक्ये अव्यय अस्ति। इसमें से कौन सा अव्यय है? ठीक है, अव्यय कौन सा है ये पूछा गया है।
विद्या माता इव, अरे भैया इव ही एक ऐसा सेंटेंस है जो दूसरे को जोड़ रहा है, तो इव ही इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, इस प्रकार से ये सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कह रहा है हमारा सातवां नंबर, अहम अपि अपर्णा गच्छति अस्मिन वाक्ये अव्यय अस्ति, मतलब इनमें से कौन सा अव्यय है ये चीज़ बोला गया है। अहम है, अपि अपर्णा गच्छति, तो भैया अपि, अपि मतलब होता है भी, ये तो जोड़ने काम करता है, तो अपि आपका अव्यय हो जाएगा। एक चीज़ बताऊं, एक प्रश्न आएगा कि इनमें से कौन सा अव्यय नहीं है, ध्यान सुन लो, इनमें से कौन सा अव्यय नहीं है, ये प्रश्न आएगा एक, और एक प्रश्न ऐसे ही कथन दे देगा, ये रहेगा प्रश्न क्रमांक छः में, ध्यान से देख लो, अरे यार जो बोल दिया वही आएगा, तुम समझ लो एक बात। एक प्रश्न आएगा प्रश्न क्रमांक दो में आएगा, सुन लो ध्यान से, इनमें से कौन सा अव्यय नहीं है, ये किसके प्रश्न क्रमांक दो में आएगा, एक वाक्य में आएगा, और एक वाक्य के प्रश्न क्रमांक छः में आएगा, एक कथन देगा और इसमें बोलेगा कि कौन सा अव्यय है, अव्यय पहचानो। इस प्रकार से दो प्रश्न देखने को मिलेगा। ठीक, तो इसका तो अपि हो जाएगा, जैसे बच्चों को पता होगा, तो इसका सही आंसर आपको अपि टिक करना है। नेक्स्ट कहता है हमारा आठवां नंबर, अहम स्वः ग्रामा स्वः ग्रामम गस गमिष्य गमिष्यामि वाक्य अव्यय अस्ति, मतलब अब इसमें अव्यय कौन सा है। ठीक है, आठवां नंबर है अहम स्वः ग्रामः गमिष्यति, तो इसमें अव्यय हो जाएगा आपका स्वः। ठीक, तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, तो इसको आप टिक कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न क्रमांक नौ, तत्र शिवालयः अस्ति तस्मिन वाक्ये अव्यय अस्ति, मतलब तत्र शिवालयः अस्ति ये जो सेंटेंस है उसमें कौन सा अव्यय है, तो इसमें तत्र अव्यय हो जाएगा। ठीक, इस प्रकार से आप ना एक दो बार मेरे वीडियो को देख लोगे ना तो आप खुद पकड़ पाओगे आसानी से अव्यय कौन सा है। देखो तुम अब बहुत सारे सही करने लगे होगे, अभी देखना इसको तुम बता दोगे। प्रश्न कहता है यथा राजा डैश डैश प्रजा, यथा राजा क्या हो जाएगा, यथा राजा मतलब जैसे राजा वैसे ही प्रजा, तो यथा राजा तथा प्रजा। ये थोड़ी प्रश्न अलग टाइप से था, इसलिए हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट्स इसका आंसर ना कर पाए हों। तो लीजिए भैया दस प्रश्न आपके कंप्लीट हो गए, दस में से आपने कितना नंबर पाया अभी मुझे नहीं बताना है, अभी मुझे मत बताइए, जब बीस प्रश्न हो जाए तब मुझे अपना नंबर जरूर बताना कि बीस में से तुमने कितना नंबर पाया है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जितने स्टूडेंट कमेंट्स करते हैं, जितने स्टूडेंट्स मुझे चैट में मैसेज करते हैं, मैं सारे स्टूडेंट्स को जानता हूँ, सारे स्टूडेंट्स को एक एक स्टूडेंट को जानता हूँ, उनका मोबाइल नंबर जानता हूँ जो मुझे व्हाट्सअप मैसेज करते हैं। ठीक है, तो ये तो मत भूलो, मैं सबको पहचानता हूँ, सबसे बातें करूँगा एक दिन, टेंशन मत लो, सबसे एक दिन बढ़िया लाइव आएंगे और सबसे बात करेंगे। ठीक, तो चलिए अब हमने दस तक कवर कर लिया, आगे क्वेश्चंस को कवर करते हैं। अब हम इसमें उपसर्ग से संबंधित प्रश्न देखेंगे कि उपसर्ग से कौन-कौन से प्रश्न तुम्हारे परीक्षा में आएंगे, उसको कवर करेंगे। ज़्यादा नहीं, मात्र हम दस प्रश्न ही कवर करेंगे कक्षा 10वीं के बच्चों के लिए, और दस में से आपके एग्जाम में डेफिनेटली दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा। मतलब इस बीस प्रश्न में से चार प्रश्न की तैयारी तुम्हारी यहाँ पर हो जाएगी जो कि एग्जाम में आएगा, और मज़ा भी आएगा टेस्ट लगाने में। आगे देखते हैं, पहला एक वाक्य दिया है। अच्छा, उपसर्ग होता क्या है आपको पता है? उपसर्ग मतलब वो क्या होता है? बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा, जिसको नहीं पता वो सुन लीजिए। वे शब्द या शब्दांश जो शब्दों के आगे लगते हैं उसे उपसर्ग कहते हैं। ठीक है, शब्दों के आगे लगे उसे उपसर्ग कहते हैं, और वे शब्द या शब्दांश जो शब्दों के पीछे लगते हैं उसे कहते हैं प्रत्यय।
ठीक है, समझ गए। तो चलिए अब हम देख लेते हैं उपसर्ग से संबंधित किस प्रकार के प्रश्न बनेंगे। पहला नंबर कहता है कि प्राचार्य अस्मिन पदे उपसर्ग अस्ति। जो प्राचार्य शब्द है उसमें उपसर्ग क्या है। अब देखो, वैसे तो कहने को कहा जाए तो प्राचार्य में बड़ा प्रा है, तो क्या छोटा प्रा उपसर्ग होगा या बड़ा प्रा उपसर्ग होगा, बड़ी समस्या की बात है, है ना। ये दोनों तो होगा नहीं, बच्चों को चल गया, लेकिन छोटा होगा या बड़ा होगा। तो बेटा एक चीज़ ध्यान रखना, प्राचार्य में छोटा प्रा ही उपसर्ग होगा, बड़ा नहीं होगा, इसलिए इसका सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर एक पे टिक करना है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड कहता है कि अधिकारः इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। अधिकार जो शब्द है इसमें उपसर्ग क्या है। फिर से वही उपसर्ग का डेफिनेशन, वे शब्द शब्द जो शब्दों के आगे लगे उसे उपसर्ग कहते हैं। तो अधिकार में इसका सही हो जाएगा आपका अधि, अधि इसका सही उत्तर रहेगा, मतलब इसमें अधि उपसर्ग है। इस प्रकार को आपसे प्रश्न नंबर दो में टिक करना है। तीसरा नंबर कहता है कि दुष्कर्म इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। दुष्कर्म में कौन सा उपसर्ग है, ये चीज पूछा गया है। तो देखो भाई, दुष में तो वैसे कहा जाए तो दु और ये सा लिखा है, ये वाला सा है, है ना, लेकिन जब इसका उपसर्ग बनेगा तो देखो आधा सा है ना बेटा, आधा सा है, तो जब इसका उपसर्ग बनेगा तो या तो ऑप्शन में ऐसा होता तो काम चलता, ये हलंत लगा होता नीचे, लेकिन ऐसा कहीं ऑप्शन में दिख ही नहीं रहा है, हलंत लगा है केवल ऑप्शन नंबर दा में, इसलिए हमें ऑप्शन नंबर दा को टिक करना है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ठीक, आगे बढ़ते नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न क्रमांक चार, चौथा नंबर कहता है निर्धना इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। अब जो निर्धन शब्द है उसमें कौन सा उपसर्ग है। निर्धन में तो अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर इसमें नहीं होगा उपसर्ग। हाँ, अगर तुम कहते हो तो बिल्कुल सही है, मैं मानता हूँ, लेकिन फिर धर्म का मतलब क्या होता है, इसका मतलब कुछ नहीं होता ना, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका निस, इस ये उपसर्ग है इसमें, ठीक है, तो निस और वो बन जाएगा धन। ठीक, तो इस प्रकार से इसका सही आंसर आपको ऑप्शन नंबर बी पे टिक करना है। पांचवा नंबर कहता है कि प्रत्या इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति, सॉरी प्रत्यय नहीं, प्रत्यनः, प्रत्यनः मतलब कोशिश, इसमें कौन सा उपसर्ग है। हमारे ऑप्शंस कहते हैं प्रायः, तो क्या प्रायः उपसर्ग हो तो क्या अंतिम में तन बस बचेगा, ये तो कोई सेंटेंस है नहीं, तो ये तो होगा नहीं। प्रावस हमारा सेकंड वर्ड कहता है, तो बिल्कुल इसका सही उत्तर आपका प्रावस हो जाएगा, अर्थात आपको ऑप्शन नंबर सेकंड पे टिक करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, छठवां नंबर, पराजयते इत्यस्मिन् पदे उपसर्गः अस्ति। जो पराजयते नामक का सेंटेंस है उसमें कौन सा उपसर्ग है। हमारा ऑप्शन कहता है पराजय, पराजय तो होगा नहीं भाई, ठीक है, क्योंकि अंतिम में अगर हमने पराजय कर दिया तो अंतिम में तेवस बचेगा, तो ये तो कभी उपसर्ग हो नहीं सकता। नेक्स्ट कहता है आपका परा, परजा और जायते, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, परा इस करेक्ट आंसर, परा उपसर्ग होता है पराजयते में। आगे बढ़ते हैं, सातवां नंबर कहता है अधोलिखितेषु उपसर्गः अस्ति। अब इनमें से उपसर्ग कौन सा है ये चीज़ पूछा गया है। तो यहाँ पर है यत्र, यहाँ पर है तत्र, यहाँ पर है अनु और यहाँ पर है कुछ। तो अत्र तत्र अनु कुछ, तो इसका सही आंसर आपको लगाना है अनु, अर्थात यहाँ पर थर्ड नंबर पे टिक करना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है प्रश्न क्रमांक आठ, अधोलिखित उपसर्ग अस्ति। अब इसमें से उपसर्ग कौन है ये पहचानना है। प्रा उपसर्ग है, यत्र तत्र यदा। तो देखो बेटा यत्र तत्र अदा तो आपका अव्यय है, आपने अभी अभी पढ़ा, लेकिन यहाँ पर आपका प्रा उपसर्ग हो जाएगा, इसलिए आपको ऑप्शन नंबर ए पे टिक करना है। आपकी कितने सही हुए अभी तक हमने आपके सामने अठारह क्वेश्चंस को सॉल्व कर लिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट कहता है प्रश्न क्रमांक नौ, अधोलिखितेषु उपसर्गः अस्ति। अब इनमें से कौन सा उपसर्ग है? तो अस्ति, संति, प्रति, यस्ता, तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रति। जैसे आपका प्रतिरूप हो गया, ठीक है, प्रति द्वंद्व हो गया, ठीक, तो इसमें प्रति उपसर्ग है। इस प्रकार से आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थर्ड। अंतिम देख लेते हैं। नेक्स्ट आपका बीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, जिसको यहाँ पर भले दसवां लिखा है लेकिन हमारे टेस्ट में तो बीसवां होगा ना। अधोलिखितेषु उपसर्गः अस्ति। अब इनमें से कौन सा उपसर्ग है? यहाँ पर कह रहा है अस, वस, वद या सम। तो इसका सही आंसर आपको लगाना है सिंपल सा सम। इसमें सम वर्ड है जो उपसर्ग है, बाकी ये सभी उपसर्ग नहीं है, तो इसका सही आंसर आपको इससे टिक करना है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने 10 प्रश्न अव्यय के और 10 प्रश्न उपसर्ग के कंप्लीट कर लिए। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम जल्दी मिलते हैं एक नेक्स्ट के टेस्ट के साथ जिसमें आगे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। और वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स में जरूर लिखना मेरी मेहनत आपके लिए कितनी हेल्पफुल हो रही है, आप मुझे बताना। और भी कोई भी कंटेंट चाहिए तो कमेंट्स में लिख करके बताना, डेफिनेटली आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा। मैं वीडियो को एंड करता हूँ। एग्जाम के लिए ऑल the best. खुश रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.